हरिओम, आप लोगों का Maya Graphics में फिर से स्वागत करते हुए आज मैं आप लोगों को जो भी आप टाइप करते हो उस फॉन्ट का थिकनेस कैसे बढ़ाना है उसके बारे में बता रहा हूँ। अभी समझो मैं इधर कुछ टाइप कर लेता हूँ। टाइप करने के बाद अभी इसको मैं क्या करता हूँ, ऐसे थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ ऐसे। सो अभी समझो इसको इस इस फॉन्ट का मुझे थिकनेस ज़्यादा करना है, तो अगर इसका थिकनेस ज़्यादा करना है बोले तो आप क्या कर लेते हो, ऐसे बोल्ड कर लेते हो। बोल्ड करने से क्या हुआ, अभी मैं इसको अंडू कर लेता हूँ, एक कॉपी और एक एक इधर बना लेता हूँ मैं। ओके, सो अभी ये क्या है, इसको मैं अभी बोल्ड बोल देता हूँ। बोल्ड बोल के इसको एक कलर देता हूँ और इसको एक कलर देता हूँ। अभी इन दोनों को क्या है, सेंटर कर लेता हूँ। ऐसे शिफ्ट पकड़ के ऐसे सेलेक्ट करो, सेंटर ई एंड सी बोलता हूँ। तो देखो अभी ऐसे एग्जैक्ट सेंटर में नहीं आया वो। ओके, सो यानी थिकनेस ठीक से चारों तरफ बड़ा नहीं है। ओके, अगर वैसा थिकनेस आपको चारों तरफ बढ़ाना है बोले तो उसके लिए क्या करना है वो मैं आपको आज बताने जा रहा हूँ। ओके, सो इस, इसके तरीके दो हैं। ओके, एक तो आप इसको क्या है वैसे आप लाइन भी दे सकते हैं। अभी समझो लाइन का थिकनेस मैं क्या करता हूँ इधर, अभी समझो इसको मैं क्या करता हूँ एक लाइन दे देता हूँ, यानी इसको क्या है ऐसे ब्लैक में राइट क्लिक कर लेता हूँ, यानी फॉन्ट को कभी भी लाइन नहीं रहता है। ओके, इसको मैं अभी थोड़ा लाइट कलर देता हूँ, कौन सा भी ऐसे लाइट कलर दिया। अभी इसको क्या है ब्लैक पे आके राइट क्लिक करता हूँ, यानी लाइन आ गया। ओके, अभी लाइन का थिकनेस थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ। ओके, तो बड़ा कर लिया, बड़ा करके वही सेम कलर मैं इधर ऐसे दे सकता हूँ। ओके, ये क्या हुआ, अभी चारों तरफ से थिकनेस ज़्यादा हो गया। ओके, ऐसा भी कर सकते हैं, लेकिन इधर ये एक प्रॉब्लम आता है। क्या प्रॉब्लम आता है बोले तो अभी मैं इसका कलर क्या है ब्लू कर देता हूँ। अभी समझो आपने ये फॉन्ट थोड़ा आपको छोटा करना है, ऐसे आप छोटा करेंगे तो क्या हो रहा है, वो लाइन का थिकनेस ज़्यादा, वो लाइन का थिकनेस कम नहीं हो रहा है। ओके, ऐसे क्या होता है, ऐसे प्रॉब्लम होता है ऐसे। तो इसको क्या करना है, अगर लाइन आपने यूज़ किया है और जैसे ही आप छोटा करते हो उधर कुछ प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए आपको बोले तो अभी मैं इधर क्या कर लेता हूँ, ऐसा कुछ दो या तीन पॉइंट दिया मैं। ओके, सो इधर फोर पॉइंट कर लेता हूँ इधर। सो अभी इसको मुझे छोटा करने के बाद वो डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए, तब आपको क्या करना है, अभी समझो इसका कलर भी मैं क्या कर लेता हूँ, अभी समझो इधर क्या है, ऐसे इस फॉन्ट को एक पहले एक और एक डुप्लीकेट रख लेता हूँ। सो इसका क्या है आउटलाइन निकाल देता हूँ, ये पहले का फॉन्ट है। ओके, जो हम स्टार्टिंग में लिए थे वो फॉन्ट है। ओके, इसको अभी मैं क्या कर लेता हूँ, इसका लाइन थिकनेस ज़्यादा किया हुआ है, सो अभी इसको क्या है कलर अलग दे देता हूँ, फिल भी दे देता हूँ। ओके, अभी इन दोनों को आप क्या करो सेंटर करके देखो आप, अभी इसको और इसको दोनों सेंटर कर लेता हूँ, ई एंड सी बोल दो।
तो क्या हुआ, एग्जैक्ट बीच में आया वो। ओके, इस तरह आपको थिकनेस बढ़ाना है। अभी समझो ये छोटा करूँगा तो इधर प्रॉब्लम हो रहा है। अभी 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 आपने देखा कि जैसे मैं उसको छोटा किया तो क्या हो रहा है, अभी मैं इस, इसको छोटा करता हूँ, छोटा करता हूँ तो क्या है, अभी लाइन थिकनेस है ना इसका, तो इधर देखो शेप बिगड़ रहा है उसका। ओके, इस फॉन्ट का क्या है, शेप ऐसे बिगड़ रहा है। अगर उस शेप को बिगड़ना नहीं चाहिए बोले तो आपको क्या करना है, जैसे आप लाइन लेते हो, लाइन लेने के बाद आपको क्या करना है, इधर पेन टूल में आना है। पेन टूल में आके आउटलाइन पेन में आओ। आने के बाद आपको क्या करना है, इधर स्केल विथ इमेज करके है, इसको एक्टिव रखो। यानी ये क्या होता है, जैसे आप छोटा करते हो उसके साथ साथ वो क्या होता है, लाइन थिकनेस भी कम होता जाता है। अगर आप बड़ा कर रहे हो तो ऑटोमेटिकली वो क्या होता है, उसके साथ साथ वो लाइन थिकनेस भी अपने आप बड़ा हो जाता है। इसको एक्टिव रखेंगे तो ओके, इसको एक्टिव रख के अभी मैं ओके बोल देता हूँ। तो अभी देखो मैं इसको छोटा कर लेता हूँ, तो देखो अभी कुछ चेंजेस हो रहा है। ओके, अभी हम क्या करेंगे, कंपेयर करने के लिए दोनों रखेंगे इधर। ओके, अभी मैंने क्या किया है, और एक एक वो फॉन्ट इधर क्रिएट कर लेता हूँ। अभी इसको क्या है, वो इधर आता हूँ मैं, इधर पेन में आके आप क्या करो, आउटलाइन पेन में आके अभी ये एक्टिव है, इसको निकाल देता हूँ। ओके, अभी इसको एक्टिव नहीं है और ऊपर का जो फॉन्ट है इसको एक्टिव है। इन दोनों को क्या करो आप, ऐसे छोटा करता हूँ अभी। ओके, देखो आप ये क्या हो रहा है, अभी ये लाइन थिकनेस घट नहीं रहा है, लेकिन इसका लाइन थिकनेस कम हो रहा है। ओके, वो अपने आप हो जाता है। अगर आप बड़ा करेंगे तो उसके साथ साथ वो भी लाइन थिकनेस भी बढ़ता है। ओके, इधर देखो वही वैसा ही है। तो इसीलिए क्या है, आपको लाइन में जाके आपको क्या करना है, ट्रांसफॉर्म विथ ऑब्जेक्ट करके उसको एक्टिव रखना है। ओके, ये आपको समझ में आ गया, ये एक तरीका हो गया। इसमें और एक तरीका है, वो क्या है, अभी इसको और एक ऐसे डुप्लीकेट लेता हूँ। इसको क्या है, कंटूर करके एक ऑप्शन है। इधर क्या है, ब्लेंड टूल है, ब्लेंड टूल के अंदर कंटूर करके ऑप्शन है। इसको मैं ऐसे ड्रैग कर लेता हूँ। ड्रैग करके इसको क्या करो आप, इधर आके आउटसाइड बोलो, आउटसाइड बोलने से बाहर आ गया। ओके, अभी लाइन नहीं है, ऑब्जेक्ट ही है ये। ओके, अभी बाहर आ गया। अभी आपको जितना स्टेप्स चाहिए उतना स्टेप्स आप ले सकते हो। अभी के लिए क्या है, मैं अभी इसमें सिर्फ एक ही रखता हूँ। ओके, एक ही रखता हूँ, एक ही रख के इसको मैं क्या करता हूँ, अगर आपको थिकनेस कम ज़्यादा चाहिए तो आप इधर कम ज़्यादा कर सकते हैं। ओके, इस तरह आप आपको जितना चाहिए उतना लेके, अभी समझो मुझे इतना चाहिए अभी, तो अभी मैं इसको क्या करता हूँ, अभी जो कंटूर जहाँ पे हुआ है उस स्टेप पे आप आके राइट क्लिक करो, माउस से ब्रेक बोल दो। ब्रेक बोलने से उसको छोड़ देता हूँ। देखो अभी ये क्या हो गया, सेम फॉन्ट थिकनेस आ गया। आप बोल्ड बोल के जब करते हो और ऐसा आके करते हो तो वो और ये अलग अलग है। ओके, आपको दो मेथड मैंने बताया। अगर ये करते वक्त आपको कुछ डाउट्स वगैरह है तो, कुछ कमेंट्स है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।